एक बार फिर से नमस्कार। दरअसल आज फेसबुक पे मैंने एक बहुत मज़ेदार पोस्ट पढ़ी। किसी हमारे मित्र ने अपनी हवाई जहाज़ यात्रा का जिक्र किया है और उन्होंने ये कहा है कि उनको क्यों जो है हवाई जहाज़ से चलना उतना पसंद नहीं है जितना पसंद है उनको ट्रेन में चलना। तो भाई हमें भी वो दिमाग में घंटियाँ बजने लगी कि जो है हवाई यात्रा करने में और ट्रेन यात्रा करने में दोनों के बहुत अपने अपने मज़े हैं। ट्रेन में चलने का अपना मज़ा है, अगर आप दोस्तों के साथ ग्रुप में जा रहे हैं ट्रेन में तो उसका अपना मज़ा है, और आप अपने हवाई जहाज़ में जा रहे हैं तो उसका अपना मज़ा है। तो लेकिन मैंने हमेशा ये देखा, हिंदुस्तान में तो आप ऑप्शन है, अगर हमें भारत में एक जगह से दूसरे जगह जाना है तो हम ट्रेन ले सकते हैं, लेकिन अगर आपको भारत से बाहर की यात्रा करनी है तो ज़्यादातर आपको हवाई जहाज़ की यात्रा करनी ही पड़ेगी। क्योंकि अगर आप यूरोप जा रहे हैं, अमेरिका जा रहे हैं, एम्स्टर्डम जा रहे हैं, स्वीडन जा रहे हैं, जापान जा रहे हैं, तो आप सीधे सिर्फ ट्रेन से तो नहीं जा सकते। और अगर आप हिंदुस्तान में घूम रहे हैं, आप दिल्ली से कन्याकुमारी चले जाइए, जम्मू चले जाइए, अरुणाचल प्रदेश चले जाइए, कोलकाता चले जाइए, अभी तो ट्रेन जो है बांग्लादेश और ढाका भी जाती है और नेपाल तो जाती ही है। तो ट्रेन की के यात्रा के अपने मज़े हैं। अभी पिछले महीने की बात है, मैं देहरादून से आ रहा था, तो सर्दियों का समय था और तुरंत टिकट खरीदना थोड़ा सा जेब पे भारी पड़ता है अगर हवाई जहाज़ से आना हो तो, क्योंकि भारत में अभी भी लास्ट मोमेंट पे अगर आप ट्रैवल करना चाहते हैं, फ्लाई करना चाहते हैं, तो आपको सस्ते में टिकट नहीं मिलता। टिकट के दाम जो है ऊट पटांग ढंग से महंगे होते हैं। तो ऐसे में हम लोगों के पास ऑप्शन ये रहता है कि हम लोग तत्काल में टिकट लेके जो है ट्रेन में सफ़र कर लेते हैं। और इस बार जो हम देहरादून से वापस आ रहे थे, पुणे आ रहे थे देहरादून से, तो पुणे के लिए देहरादून से सीधी ट्रेन नहीं थी, तो मैंने जो है बॉम्बे की ट्रेन ली। और <clears throat> लेकिन हमने एक और एडवेंचर किया, क्योंकि जब मैं टिकट करा रहा था तो मुझे पता चला कि एसी में टिकट अवेलेबल नहीं है, सेकंड एसी में भी अवेलेबल नहीं है और थर्ड एसी में भी अवेलेबल नहीं है। तो हमने फिर स्लीपर क्लास का टिकट कराया कि देहरादून से मुंबई की लंबी यात्रा थी, लेकिन हम हमें बहुत अच्छे अच्छे सहयात्री मिले, खूब गप्पें लड़ाई हम लोगों ने और एक दूसरे का नंबर भी लिया और अभी तक उनसे बात होती है। तो ये जो है ट्रेन यात्रा के अपने मज़े हैं। और उनके साथ जब आप दो दिन से ज़्यादा सफ़र करते हैं तो बहुत इंटीमेसी सी हो जाती है। उनके जीवन में झांकने का मौका मिलता है कि कौन कहाँ से आया है, कहाँ जा रहा है। और पहले के ज़माने में जब सोशल मीडिया नहीं था तो अब तो हमें पता ही नहीं होता था कि इस व्यक्ति से हमारी लाइफ में दूसरी मुलाकात होगी कि नहीं होगी। लेकिन अब सोशल मीडिया आने के बाद तो लाइफ में मुलाकात होने की संभावना भी है, व्हाट्सअप भी आता है, जोक्स भी शेयर होते हैं और फेसबुक और यूट्यूब के वीडियोस की वजह से एक आपकी अपनी ट्रस्टवर्दी आइडेंटिटी बन जाती है। जो पहले होता था कि सामने वाला का नाम सही है कि नहीं है, वो जो बोल रहा है सही में बोल रहा है कि नहीं बोल रहा है। तो हमारे दोस्त अरुण मिश्रा ने एक दिन मुझे कहा था कि जो है अभी सतयुग आ गया है, क्योंकि उनके हिसाब से सतयुग का मतलब ये कि अभी अगर आप किसी यात्री से ट्रेन में बात कर रहे हैं या हवाई जहाज़ में बगल वाली सीट पे से बात कर रहे हैं तो आपकी फेसबुक प्रेजेंस और आपकी यूट्यूब प्रेजेंस एक आइडेंटिटी कार्ड की तरह काम करती है, एक साख बनाती है आपकी कि आप फेक व्यक्ति नहीं हैं, आप इस तरह के काम करते हैं। और कई बार ऐसा भी हो जाता है कि आपके एक बहुत सारे कॉमन फ्रेंड्स भी हो, मिल जाते हैं ऐसे में। तो ये मज़ा आता है ट्रेन में सफ़र करने का और हवाई जहाज़ में सफ़र करने का। और एक जो बात मैं बताना रह गया वो ये कि हवाई जहाज़ यात्रा में आप इधर शहर में हवाई जहाज़ पकड़े और शाम एक दो घंटे बाद आप दूसरे शहर में उतर गए। जो लंबी यात्राएँ करने में शायद 24 घंटे, 28 घंटे, 30 घंटे ट्रेन में लग सकते थे, वो सफ़र <clears throat> हवाई जहाज़ में एक दो घंटे में हो जाता है। तो ऐसा लगता है कि हम जो है हमें बिस्तर लेके जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर आप ट्रेन में अभी सफ़र कर रहे हैं तो अभी आपको कंबल, ब्लैंकेट और चादर भी लेके चलना पड़ सकता है। जबकि आप हवाई जहाज़ में एक अटैची लिए, एक ब्रीफकेस लिए, एक बैकपैक लिया और आप सीधे जो है आ सकते हैं। और बिल्कुल ऐसा नहीं लगता कि जैसे आप किसी दूसरे शहर से आ रहे हैं। आपने दिल्ली से प्लेन पकड़ा और मुंबई आ गए, मुंबई से प्लेन पकड़ा, वाराणसी चले गए, कोलकाता चले गए। तो एक दिन का जो सफ़र है वो सफ़र किया हुआ महसूस नहीं होता। लौट के आने के बाद जो है आपको सफ़र की थकान नहीं होती। जबकि ट्रेन में अगर आपके पास फुर्सत है, वक्त है, तो आपको 24 घंटे, 28 घंटे एक ख़ास स्टेट ऑफ माइंड में ट्रैवल करना पड़ता है। लेकिन मैं बार-बार ये कहता हूँ कि हम लोग एक ऐसे टाइम फ्रेम में जी रहे हैं, एक ऐसे समय में जी रहे हैं, इतिहास के एक ऐसे हिस्से में जी रहे हैं कि हम लोग हवाई जहाज़ में सफ़र कर सकते हैं। लेकिन ये जो वक्त है, ये जो टाइम फ्रेम है, इस टाइम फ्रेम को एज ए ह्यूमन बीइंग मैं बहुत इंजॉय करता हूँ। ये इंटरनेट का दौर है, ये सोशल मीडिया का दौर है और जिसकी वजह से हम आपसे बातें कर रहे हैं। तो अगर आप भी कमेंट में हमें ज़रूर लिख के बताइएगा कि आपको ट्रेन में सफ़र करने का क्या एक्सपीरियंस आता है और हवाई जहाज़ में सफ़र करने का क्या एक्सपीरियंस आता है। देखते रहिए, सुनते रहिए मेरी छोटी-छोटी बातें। धन्यवाद, thank you.